Vygotsky की थियरी में स्पीच को तीन डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला है Social Speech, जो कि बच्चा यूज़ करता है सबसे कम्युनिकेट करने के लिए, और ये Social Speech जो है वो दो साल के उम्र से शुरू हो जाता है और थ्रू आउट द लाइफ टाइम ये इवॉल्व होता है और डेवलप होता है। और तीन साल के उम्र से Private Speech शुरू हो जाता है। Private Speech जो है वो किसी के तरफ एम नहीं है और ये communication के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहा है। बच्चा सिर्फ अपने दिमाग में जो चल रहा है, उसके जो सोच है, उसके जो विचार है, वो लाउडली एक्सप्रेस कर रहा है। और ये Private Speech के द्वारा बच्चा खुद को गाइडेंस दे रहा है, खुद को रेगुलेट कर रहा है। और ये Private Speech जो है वो सात साल के उम्र के बाद से Silent-Inner Speech बन जाता है, क्योंकि अब सात साल के उम्र के बाद ना बच्चा जो है बड़ा हो गया है, अब वो सेल्फ कॉन्शियस भी हो गया है और वो ये नहीं चाहता कि दूसरे लोग जो है वो उसके मन में जो चल रहा है वो दूसरे लोग सुन पाए। तो बच्चा अभी भी Private Speech का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन वो साइलेंटली कर रहा है, अपने मन ही मन वो बोल रहा है। और ये Silent-Inner Speech जो है अभी भी self-guidance और self-regulation के लिए इस्तेमाल होता है और ये एक व्यक्ति के कंप्लीट लाइफ में Silent-Inner Speech का इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि अभी भी मैं कभी-कभी अपने आप से बातें करता हूँ, क्योंकि अपने आप को हम इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं या फिर कुछ जब हम काम कर रहे हैं तो हम मन ही मन एक चेकलिस्ट जैसा बना लेते हैं। तो ये Silent-Inner Speech जो है वो self-guidance और self-regulation के लिए इस्तेमाल होता है। इन तीनों टाइप ऑफ स्पीच में मेन डिफरेंस यह है कि Social Speech और Private Speech जो है वो सुनाई देता है, Silent-Inner Speech जो है वो सुनाई नहीं देता। Social Speech दूसरे लोगों के साथ communication के लिए इस्तेमाल किया जाता है, Private Speech और Silent-Inner Speech खुद से कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।